हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv coaching classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे, आपकी पढ़ाई बेहतर चल रही होगी। क्लास 11th Physics में आज एक छोटा सा टॉपिक लेकर आए हैं बच्चों, गुरुत्वीय विभव किसे कहते हैं, इसका मात्रक विमीय सूत्र। देखिएगा, परिभाषा बहुत ही सिंपल है कि एकांक द्रव्यमान के पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है उसे उस बिंदु पर हम गुरुत्वीय विभव कहते हैं। थोड़ा सा एक आप मान लीजिए पिंड बनाओ बच्चों, जैसे मैं माना मान के चलता हूं एक एम द्रव्यमान का पिंड है, ठीक है बच्चों, एक एम द्रव्यमान का पिंड है, इसका द्रव्यमान एम है और बिंदु ओ पर रखा हुआ है, ठीक है। अब इसके कारण बच्चों गुरुत्वीय क्षेत्र जनरेट होगा। गुरुत्वीय क्षेत्र किसे कहते हैं? इसके चारों ओर का वह क्षेत्र जहां पर कोई और पिंड आकर के बल का अनुभव करे, या चारों ओर का वह क्षेत्र जहां तक यह किसी पिंड पर बल लगा सके, वो उसका गुरुत्वीय क्षेत्र कहलाता है। अब बच्चों मान के चलता हूं इस दिशा में आपका गुरुत्वीय क्षेत्र है, इसका गुरुत्वीय क्षेत्र है और गुरुत्वीय क्षेत्र है, इधर अनंत से हम किसी वस्तु को ला रहे हैं। हम यहां पर बच्चों कहते हैं कि बिंदु P है एक, इसके गुरुत्वीय क्षेत्र पर एक बिंदु P है। तो अनंत से, अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु, जैसे अनंत है बच्चों, इसके गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है, समझना, एकांक द्रव्यमान के पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है बच्चों, यही गुरुत्वीय विभव कहलाता है। कुछ समझ में आया कि एकांक द्रव्यमान के पिंड को अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र, ये आपका बच्चों एक वस्तु है, एक पिंड है जिसके कारण गुरुत्वीय क्षेत्र है, गुरुत्वीय क्षेत्र पर एक बिंदु P है, तो किसी बिंदु तक लाने में जो कार्य करना पड़ता है वो कार्य बच्चों गुरुत्वीय विभव कहलाता है। माना स्मॉल एम द्रव्यमान का एक पिंड है जिसको अपन अनंत से गुरुत्वीय क्षेत्र के किसी बिंदु तक लाने में कार्य डब्ल्यू करना पड़ता है, तब बच्चों जो आपका विभव, सॉरी गुरुत्वीय विभव जिसे हम भी से बोलेंगे, गुरुत्वीय विभव बोलेंगे, यहाँ पर आपका गुरुत्व के कारण विभव, तो गुरुत्वीय विभव। बाकी आप लोगों ने विभव पढ़ा है और नहीं पढ़े हैं, टेंथ में पढ़े होंगे, नहीं पढ़े तो ट्वेल्थ में पढ़ेंगे कि अनंत से विद्युत क्षेत्र के किसी बिंदु तक आवेश को ला रहे हैं तो वो कार्य आपका विभव कहलाता है, लेकिन ये गुरुत्वाकर्षण के क्षेत्र में है तो गुरुत्वीय विभव कहलाएगा बच्चों। ये ऋणात्मक होगा, होगा क्योंकि हम इसके विपरीत दिशा में कार्य कर रहे हैं। तो बच्चों स्मॉल एम हो गया और स्मॉल एम को लाने में, एकांक द्रव्यमान के पिंड को लाने में कार्य करना पड़ता है, इसलिए बच्चों यहां पर डब्ल्यू अपान एम हो गया। एक चीज हमेशा याद रखना जो कि ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भाई जो आपका गुरुत्वीय विभव है बच्चों वो सदैव ऋणात्मक होता है। नोट करके लिख लेना, गुरुत्वीय विभव, गुरुत्वीय विभव सदैव ऋणात्मक होता है, सदैव ऋणात्मक होता है।
सदैव ऋणात्मक होता है। ठीक है बच्चों, ये चीज आप लोगों को लिखना है, सदैव ऋणात्मक होगा। जब इसका हम विभव का व्यंजक निकालेंगे तो वहां पे आप आसानी से समझ जाओगे। इसका कोई आपसे मात्रक पूछे तो आप मात्रक बता सकते हो। मात्रक क्या होगा बच्चों बता दो आप लोग। तो मात्रक निकालने के लिए W का मात्रक क्या होता है, जूल, और M द्रव्यमान है बच्चों किलोग्राम। तो मात्रक क्या हो जाएगा, मात्रक इसका मात्रक किसका मात्रक, गुरुत्वीय विभव का मात्रक हो जाएगा जूल प्रति किलोग्राम। क्या होगा बच्चों, जूल प्रति किलोग्राम। क्या होगा, जूल प्रति किलोग्राम। नोट कर लेना बच्चों, इसका मात्रक है आपका जूल प्रति किलोग्राम। क्या बच्चों, जूल प्रति किलोग्राम। ठीक है, किसी को कोई प्रॉब्लम हो तो बता दो भाई। जूल प्रति किलोग्राम इसका मात्रक होगा बच्चों। क्या हो जाएगा, जूल प्रति किलोग्राम। इसका विमीय सूत्र, विमीय सूत्र ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन पूछा जाता है, नोट करो भाई। विमीय सूत्र बताओ आप लोग। विमीय सूत्र के लिए कार्य, कार्य का होता है बल गुणे विस्थापन, और बल का विमीय सूत्र होता है M L T power minus two, और विस्थापन आपका एल ही है, ठीक है, और किलोग्राम का द्रव्यमान का आपका एम हो जाएगा बच्चों, एम से एम हो जाएगा, कट जाएगा, तो एम बचेगा ही नहीं, एल आपका दो है तो L square T power minus two हो जाएगा। इस तरीके से इसका विमीय सूत्र निकाला जाता है। क्योंकि भाई देखो, आप लोगों ने भी बराबर फार्मूला पढ़ लिया W अपान एम, तो W क्या है, कार्य है, कार्य का होता है बल गुणे विस्थापन, बल का विमीय सूत्र M L T power minus two, विस्थापन एल हो गया बच्चों, और द्रव्यमान का एम है, एम से एम कट गया, बचा क्या एम जीरो हो गया, L square T power minus two हो गया। तो ये आपका गुरुत्वीय विभव का मात्रक विमीय सूत्र है। और प्रकृति याद कर लेना, नोट में ये आपका पहला है बच्चों, दूसरा है इसकी जो राशि है बच्चों एक अदिश राशि है, ठीक है, कैसी राशि है बच्चों, अदिश राशि है, ठीक है, अदिश राशि है। तो ये दो नोट कर लेना कि गुरुत्वीय विभव सदैव ऋणात्मक होता है, और दूसरा बच्चों गुरुत्वीय विभव की प्रकृति जो है वो अदिश राशि होती है। छोटे छोटे चीजें हैं बच्चों, लेकिन आपको पढ़ना जरूरी है, आपके सिलेबस में है। और मैं छोटा ही लेक्चर कराता हूं, किसी को डाउट ना हो, तैयारी भी हो जाए बढ़िया। और नोट्स भी जिसको लेना है तो कॉन्टैक्ट नंबर है छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास, nine six eight five two nine nine one four nine मेरा पर्सनल नंबर है बच्चों, कॉन्टैक्ट करना है कर सकते हैं, छियानवे पचासी उनतीस इक्यानवे उनचास। ओके, फिलहाल अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।